नमस्ते दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं तुलसी जी के पौधे के बारे में इस पौधे को हम किस तरीके से घना कर सकते हैं इसकी हमें कैसी आपको केर करनी है जिससे आपका ये पौधा जो है बहुत ही अच्छा हरा भरा और घना बना रहे इसके आप जो है बीज देख र आयू है वो बढ़ाना जाते हैं जिससे की हमारा पौधा जो है वो सालो साल तुलसी का पौधा हमारे घर में जो है वो बना रही इसके लिए आपको कौन सी कुछ ऐसी टिप्स हैं जो फॉलो करनी होंगी वो आज मैं आपको बताने वाली हूँ तो चलिए हम अपने वीडियो क स्टार्ट करते हैं नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल गार्डनिंग वे नित्या के सरवाली में आज जो है मैं आप सभी के लिए तुलसी के पौधे की अपडेट लेके आई हूँ तुलसी के पौधे को हम बेसल के पौधे के नाम से भी जानते हैं और इ इसकी variety होती है इस पौधे की पर ये हमारी जो variety है ये पौधा जो है आपको हर घर में मिलेगा ये एक religious पौधा है और इस पौधे की बहुत सारी जो है natural properties है जो से की हमारी आयुरवेद में medicinal plant है टाइप का और बहुत अच्छा जो है ये आपका हर बिमारी में जो है ये पौधा करता है ये पौधा जो है हमारा ये टाइप का immunity booster वाला पौधा है इसमें बहुत अच्छी मात्रा में जो है हमारा vitamin C, zinc बहुत अच्छा पाया जाता है और जिसकी वज़े से हमारी health जो है वो बहुत अच्छी होती है अगर आप इसकी कुछ पत्तियों का seven रोज सु तो इन बीजों को जब आप वापस से मिटी में वो देंगे तो आपके नए पौधे तयार हो जाएंगे लेकिन अगर हम इन बीजों को और ऐसे ही पौधे को बनाने के लिए permission दे देंगे तो पौधा अपनी growth को रोग करके वो अपनी बीजों को बनाने में effort लगाता है जिस इसा नहीं करना है हमें अपने इन बीजों को जो है इस तरीके से cutting करके हटा देना है जिससे की पौधा जो है वो अपनी energy को नई branch निकालने में नई पत्ते बनाने में यूज करें ना कि बीजों को बनाने में मुझे अपने plan से कुछ बीजों की अविशक्ता थी इसलिए मै उनको तयार होने दे दिया है जैसे ही आपके पौधे में इस तरीके से आप जब cutting कर लेते हैं तो आपके पौधे जो है वो वापस energy अपनी boost करता है और वो फिर से बीज बनाने की कोशिश करता है तो आपको ध्यान देना है कि जैसे ही आपको छोड़े-छोड़े seeds की अगर थोड़ी सी भी आपको दिखाई दे आपको तुरंद उसे pinch करके निकाल देना है इससे जो है आपके पौधे में नई नई branches निकलेंगी और आपका पौधा जो है वो धीरे-धीरे घना होने लग जाएगा ये देखिए इस तरीके से हमारे सारे बीज जो है वो हमने कठे कर हैं इन बीजो को अब हम संभाल के कर्म बॉक्स में रख देंगे और जब हमारा बरसात का मौसम आने वाला होगा यानि बारिश का मौसम उसके पहले हम इन बीजो को मिटी में बो देंगे जिससे कि हमारे तुलसी जी के नए पौधे जो है वो तयार हो जाएंगे तुलसी ज जो है अपने पौधे को इस तरीके से घना बनाने के लिए कोशिश कर सकते हैं आप अपने पौधे में पिंचिंग करते रहिए जिससे कि आपका पौधा नई नई ब्रांचेज निकालेगा और आपका पौधा घना हो जाएगा आप इसकी जो है मिटी को अगर आप ध्यान मिटी में जो है समय समय पे आप गोडाई करते रहिए जिससे कि जो है आपके पौधे में ऑक्सीजन जो है वो नीचे रूट्स तक के अच्छे तरीके से पहुशती रहें उसके बाद जो है आप इसमें इसको अच्छी संलाइट वाली जगा पर रखिए मतलब प्रौपर ध वीडियो अच्छी लगी हो आप भी अपने पौधे में ऐसी ही जो है टिप्स लगा सकते हैं ट्रिक जिसे कि आपका पौधा भी इसी तरीके से घना हो जाएगा पौधों के बारे में ऐसी ही और जानकारी के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जूर कर लिजेगा फे तक यू सो मुच तो वाचिग मैं वीडियो